सभी भाइयों को नमस्कार, मैं हूं आपका अपना सुरेंद्र सनसनीवाल। सभी भाइयों का स्वागत करते हैं आपके अपने चैनल सनसनीवाल Dairy Farm पे। सामने देख पा रहे होंगे काफ़ी साफ सफाई सज्जन भाई के यहाँ बिल्कुल चकाचक करता हुआ पूरे का पूरा Dairy Farm भाई का। और सज्जन भाई के यहाँ पे हैं सज्जन दांगी, मदीना गांव से ये वीडियो आप भाइयों के लिए लेके आ रहे हैं। जितनी बार भी भाई साहब के यहाँ आए हैं लगभग सारे के सारे पशु रिपीट जो है, रिपीट नहीं होते, नए पशु भाई के पास मिलते हैं और बहुत ही रीजनेबल रेटों के बहुत ज़्यादा बिक्री भाई साहब के यहाँ से, चाहे वो एमपी में पशु जाने हो, चाहे अपने punjab में जाने हो, या फिर आगे पीछे कहीं लोकल में भी बेचने हो, बहुत शानदार काम चल रहा है भाई का। और उसका रीज़न जायज़ रेट के पशु देना, कम पूंजी का पशु बेचना, लाख रुपए से मैं कहूँगा 50, 40 हज़ार, 45 हज़ार, 50 हज़ार से भी कीमत जो है शुरू हो जाती है भाई के यहाँ पे। और उस रेट के पशुधन लेने वाले बहुत ज़्यादा भाई हैं। एक बार फिर आपको बताना चाहूँगा, मदीना गांव से, रोहतक ज़िले से ये वीडियो आप भाइयों के लिए लेके आ रहे हैं। अभी मिल्किंग चालू है शाम के टाइम। कोई पहली बार शायद ऐसा चांस हुआ होगा कि हम लगभग 12 घंटे होने को हैं दूध निकले हुए और उस टाइम पे भाई के फार्म पे वीडियो बना रहे हैं। नहीं तो मोस्टली ऐसे टाइम पे वीडियो बनती है कि सुबह सुबह या दोपहर को वीडियो बनती है, शाम के टाइम कभी कभी नंबर लगता है भाई का। तो आज पहली बार चांस ऐसा हुआ है कि हम शाम के टाइम वीडियो आप भाइयों के लिए लेके आ रहे हैं। पूछेंगे कहाँ से पशु हमें दिखाना शुरू करेंगे भाई, इधर से। ये जो मिल्किंग चल रही है, कितना दूध है जी इसमें?
हाँ भाई, इसमें भैया 15 किलो दूध है।
15 किलो दूध है। कितने की सज बेचनी है सज्जन भाई?
ये बेचनी है भाई आज 78,000 रुपये की।
78,000 की 15 किलो दूध है भाई। जाग नहीं बन रहे भैंसों के दूध में।
भाई फैट वाला सामान डालेंगे तो सुरेंद्र दूध में कुछ नहीं बचना, झाग में तो 1.5 बाल्टी आ जाएगी
अच्छा, फैट के लिए फैट पे देते हो दूध?
ना। अपना लोकल में जाता है भाई सारा, डोर टू डोर।
अच्छा, जो ज़्यादा दूध की क्वालिटी अच्छी मेंटेन करने के लिए थोड़ा फैट वाला घेरते हो फीड है।
जी भाई
ठीक है, तो 15 किलो दूध है इसमें, 78,000।
15 इसमें तैयारी का भाई,
कितने दिन की ब्याई होगी सज्जन भाई?
1.5 महीने से बाहर है भाई, बाहर है, 1.5 महीने से बाहर है भाई,
एक महीने से बाहर, 1.5 महीने से। ठीक है, 45-50 दिन की ब्याई हुई हो चुकी है और 78,000 रुपये 15 किलो दूध है।
आराम से है भाई।
भी बाल्टी में भी मेरे ख्याल से 7 किलो दूध निकल चुका होगा जहां तक मेरा आइडिया है। इससे आगे भाई साहब ये वाली
इसमें भाई दूध आज 11 किलो है।
एक बात और छोटी सी कहना चाहूंगा, कोई भाई ये ना सोचे कि बाल्टी भर के ही स्पेशल हमारा दिखाने का मकसद था। जो भी भाई आए दो टाइम दूध निकाल के लेके जाए। क्यों सज्जन भाई?
4 टाइम देखो भाई, ये भाई 1.5 महीने की ये भी है।
हाँ, ये वाली भाई। अच्छा,
और Semen इसको भी रखवाया भाई, दूध होगा 10 से 11 किलो।
हाँ हाँ, 10-11 किलो, ठीक है।
इसकी कीमत है भाई 63,000 रुपये।
63,000, 63,000 की बेचनी है भाई ने, और 11 किलो दूध है। ये आगे वाली दिखानी है भाई।
आगे वाली दिखानी है भाई, ये देनी है भाई आज 48,000 रुपये की।
48,000। ताज़ा ब्याई है कि बाखड़ी?
ताज़ा ब्याई है भाई, बच्चा इसका मर गया, 7-8 किलो दूध है।
8 किलो दूध की भैंस 48,000 रुपये की, ठीक है। ये आगे वाली दूध निकल गया इसका,
आगे वाली नहीं, इसका आधा थन है भाई, एक 3.5 थनी मानो, ये पहले भी वीडियो में आई है।
ठीक है। हाँ हाँ, 3.5 थनी दूध कितना होगा जी?
45,000 की देनी है भाई। दूध 8-9 किलो है भाई,
9 किलो दूध, 3.5 थन। और रेट क्या बताया सज्जन भाई?
45 की दे देंगे भाई।
45, 45,000। ये वाली भाई?
इसका बच्चा नहीं है भाई, ये अपनी वीडियो में पहले भी आई थी, प्रेग्नेंट भी है, दूध आज भी होगा 14 किलो।
हाँ हाँ हाँ, 14 किलो,
ये देनी है भाई 65,000 की।
65,000 रुपये की, 14 किलो।
हाँ, लगभग 1.5 महीने के करीब प्रेग्नेंट भी है
ठीक है ठीक है, बहुत कमज़ोर बहुत है भाई।
भाई। ये पाड़ी के पास थी, फीड को खुश हो खाती नहीं, बाहर छोड़ दो उसमें खुश है।
ठीक है ठीक है, खुला खुला खाने वाली है।
लेटने के लिए तालाब चाहिए भाई। हाँ, लेकिन दूध बहुत बढ़िया है।
ठीक है ठीक है। ये कटड़ी भाई?
ये कटड़ी अपने जोड़े में पहले आई थी भाई, जो 2.20 का मैंने बताया था पहलवान को।
अच्छा,
अब वो बात सुरेंद्र बोलूंगा फिर कमेंट आएंगे, बोलते व्यापारी झूठ बोलते, लोकल झूठ नहीं बोलते क्या भाई?
हाँ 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 हाँ,
ये बोल के दी थी एक एक महीना ब्याने का बाकी है, ये तो छठे सातवें दिन ब्याली थी, ये 15 दिन लेट ब्याई है।
ठीक है। हाँ हाँ, ठीक है।
इन ऐसी की ऐसी, ये फिर भी कुछ बढ़ाया भाई इसने तो, ये तो अपन दिया भाई।
ऐसे की ऐसी भी आ गई है कैसे? ठीक है, ये तो बेच भी दी थी ना शायद आपने।
ये बेच दी थी, वो बंदा 25,000 डलवा के 15 दिन के लिए बोल गया, और फिर बाद में बोला मेरी डील कैंसिल है भाई, इसकी डील बनी नहीं थी फिर।
ठीक है ठीक है, तो अब कितने कितने की बेचनी है ये?
अब देखेंगे मौके पर कुछ घाट बात करके देंगे सुरेंद्र करने को।
देखिए जमींदार के यहाँ से दो भैंसे ये आई थी पिछली वीडियो, शायद पिछली से पिछली वीडियो में थी, फिर नई वीडियो जब बनाने आए तो भाई ने कहा मैं बेच दी, और फिर अभी ये खड़ी हैं एक एक महीने की कह के दिया था कि एक महीने बाद बच्चा देंगी, लेकिन 6-7 दिन के अंदर ही दोनों जोटियों ने बच्चा दे दिया। एक तो नीचे से बनी ही नहीं, और मेरे ख्याल से उस भाई ने 22-22 23-23 किलो दूध वाली भैंसों की बता के बेच।
अब भी जिद लगा रहा है कि दूध उतना ही देंगे, उसी के उस पर रोक रखे सुरेंद्र, आज भी उसी के दम पे रोक रखे, वहाँ कब तक देंगे ये देखेंगे भाई।
अच्छा, नहीं इतना दूध तो नहीं था।
और बेचने की इतनी वो नहीं है भाई, अगले ब्याह तो बेच देंगे, इस ब्याह तो अपना पी लेंगे भाई, लॉस करके बेचने का फायदा क्या है इसमें। रोटियां अच्छी है दोनों।
ठीक है ठीक है। आगे वाली ये भाई छोटे कद वाली?
ये भाई फर्स्ट टाइम है, सेकंड टाइम कंफर्म मुझे भी नहीं है क्योंकि मैं अभी खरीद के लाया हूँ।
हाँ हाँ, सेकंड
इसमें दूध है 12 किलो।
टाइम की कह लें।
हाँ, 12 किलो दूध है, नीचे कटड़ी है, ये मेरे ख्याल से 20-25 दिन की ब्याई भी है।
ठीक है ठीक है ठीक है। कि कितने की बेचनी है?
ये देनी है भैया 66,000 रुपये की।
66,000 की, 12 किलो दूध की, छोटे साइज की जोटी।
छोटा साइज है बिल्कुल, अडर क्वालिटी चुवाई बहुत टॉप की, अच्छे अच्छे निकालती है।
ठीक है ठीक है। तो इससे आगे देखिए इधर फिर।
ये होगी भाई 12-13 दिन की ब्याई है, दूध होगा 8-9 किलो।
हाँ हाँ,
ये देनी है भैया 67,000 रुपये की।
12 किलो दूध है, 8-9 किलो।
12 दिन की ब्याई है, 8-9 किलो दूध है, पहले रात में
ठीक है ठीक है। पहले ब्यांत की है?
68,000 रुपये की। देखिए जोटी साफ सुथरी है ये भी। और इससे आगे फिर ये वाली, अच्छा ये बिकी हुई है, ठीक है।
ये बिक गई है भाई। हाँ, ये फर्स्ट टाइम में 2 दांत है भाई।
ये वाली भाई 2 दांत, ठीक है।
आज ये 6 दिन की ब्याई और 8-9 किलो दूध है।
6 दिन की ब्याई में 8-9 किलो दूध है।
सींग बिल्कुल छोटा है, चुवाई साफ है भाई।
ये कितने की बेचनी है भाई?
ये देनी भैया 72,000 रुपए की।
72,000 रुपये की। देखिए फुल साइज की जोटी है, 8 किलो दूध भी दे रही है और मात्र 6 दिन की ब्याई हुई, बताई ना भाई?
6 दिन की ब्याई है ना भाई बच्चा,
हाँ हाँ, 6 दिन की ब्याई हुई, बढ़िया जोटी।
6 दिन की ब्याई।
और रेट देखिए कितने रीजनेबल है भाई के, बहुत ही जायज़। इससे आगे ये वाली भाई,
ये भाई फर्स्ट में सुरेंद्र, सेकंड में फर्स्ट की मैं भी मान के लेके आया हूँ क्योंकि अब ये 4 दांत ही है।
ठीक है,
पोजीशन अच्छा है, 11 किलो दूध भी है।
11 किलो,
हाँ, 15 दिन की ब्याई है भाई।
ठीक है। ये कितने की बेचनी है?
ये देनी 75,000 की भाई।
75,000 रुपये की देनी है। देखिए साफ सुथरी जोटी बिल्कुल और गोल सिंह की। ये आगे वाली भाई,
ये गवाल की डेयरी के मतलब की भाई। दूध होगा इसमें 11-12 किलो।
अच्छा ये इसके, हाँ हाँ
आज होगी भाई 13 दिन की ब्याई और इसकी कीमत है भैया 68,000 रुपये।
हाँ हाँ, 68,000। दूध कितना बताया?
दूध इसमें 11-12 लीटर है भाई।
11-12 लीटर, 11 लीटर दूध की भैंस देखिए 68,000 रुपये में।
हाँ, बच्चे से अलग है भाई।
कहाँ मिलेंगी आपको इतनी सस्ती भैंसे?
ये डिमांड पे आई थी, मंगवाई एक भाई ने, वो आएगा तो ठीक है, बाकी दिखाने का अपना फर्ज है भाई।
ठीक है
ये जिसको तेल नहीं बोलते हैं वो है भाई, बच्चे ने संभालो एक बार।
ठीक है।
तेल नहीं है भाई, दूसरी बार की जोटी है, 3 थन है भाई जन्म से ही।
तो 3 थन है, ठीक है। ये कितने की बेचनी है जी?
और ये देनी है भैया 82,000 रुपये की।
82,000 की, ठीक है।
ये बच्चा इसका दूध 12 किलो है भैया आज।
दूध कितना है भाई? 12 किलो, 3 थनों वाली, जन्म से 3 थन है,
हाँ, 10 दिन की ब्याई है।
ठीक है। पहले ब्यांत की है, दूसरे ब्यांत की, बहुत ही शानदार जोटी है, मात्र 82,000 रुपये।
अब देखो कितने दूसरे में है सुरेंद्र ये भाई। हाँ, 6 दांत में है
ये वाली भाई,
ये भी दूसरे ब्यात की है भाई। आज होगी लगभग 11-12 दिन की ब्याई, 11-12 लीटर दूध भी है, साफ पोजीशन है।
ठीक है ठीक है
कई बार पता नहीं चलता, बता देता हूँ इसके माथे में फूल है भाई छोटा सा, क्योंकि एक बार हो गया था ऐसा ही, बोला बताया नहीं था, हम आगे ये मान के कि प्योर जेट ब्लैक मुर्रा ही है।
ठीक है ठीक है ठीक है। ये कितने की बेचनी है भाई?
ये बेचनी भैया 84,000 की।
84,000 की। तो ये देखिए सज्जन भाई ने माथे में वाइट निशान दिखाया, कोई भी चीज छुपा के धंधा नहीं करते हैं भाई, और इसीलिए ज़्यादा काम भी मैं कहूँगा भाई का चल रहा है, बहुत बढ़िया। ये वाली भाई आगे वाली,
ये खीसे खाली कर दी सुरेंद्र, परसों की ब्याई है भाई।
ठीक है
चुआई बिल्कुल साफ है, क्वालिटी वाइज वैसे भी तीसरी बार की है।
ठीक है।
इसकी कीमत है भैया 92,000 रुपये।
92,000। कितना दूध दे देगी भाई ये?
15 लीटर लास्ट टाइम का था इसका, जो सेकंड टाइम है। अभी देखो भैया प्लस में 1 किलो गेन करे या 2 किलो करे या 15 ही दे।
ठीक है ठीक है ठीक है। ये बड़ी भैंस भाई,
ये तीसरी बार की है सुरेंद्र भाई, ये अपने गांव से ही आई है।
अच्छा ठीक है
दूसरी बार में 16 लीटर था इसका।
ठीक है।
अभी गोले से खाली या खीस से खाली जो भी सही लगे, क्योंकि सभी अलग अलग भाषा में अलग अलग बोलते हैं भाई।
हाँ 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 हाँ।
कितने की बेचनी,
ये फीस से खाली कर दी है, कल की ब्याई थी।
कितने की बेचनी है ये?
ये देनी है भैया 95,000 रुपए की।
95,000 की। 16-17 किलो दूध तो निकाल ही देगी फिर।
अभी दूध निकलेगा भैया, कल भी इसका जो घोड़े से खाली करते 5 लीटर दूध सुबह का था आज, कल शाम को निकाला था गोला इसका 6.5 किलो।
ठीक है, ये कह सकते।
पहले उन्होंने क्या निकाला ये पता नहीं भाई।
बहुत बढ़िया भाई। तो ये देखिए सज्जन भाई के यहाँ काफ़ी सारी भैंसे, लगभग सारी की सारी लाख रुपए से नीचे की, और मेरे ख्याल से 45,000 की भी बताई ना कोई भैंस भाई, 45,000 की, 45,000 से लेके 95,000 रुपये के बीच के पशुधन भाई के यहाँ पे बिक्री के लिए उपलब्ध हैं।
हाँ 45 की है भाई।
शानदार मैं कहूँगा साफ सफाई का प्रबंध भाई के Dairy Farm पे, और बहुत ही जायज़ रेटों का पशुधन अपने ग्राहकों को देते हैं। और जो भी भाई पशु लेके गए हैं एक बार, वो बार बार लेके जा रहे हैं। मेरे ख्याल से जो एमपी वाले ग्राहक हैं उनके यहाँ तो 5-6 गाड़ियों का लोड भाई के यहाँ से जा चुका है।
एक दो और भी हो चुकी है उनके अलावा, मुकेश भाई के अलावा भी 2 बंदे और आए थे, एक गाड़ी उनकी गई है।
ठीक है, ठीक है। तो जो भी भाई वीडियो देख रहे हैं सभी का दिल से धन्यवाद करते हैं। और अच्छी भैंसे जायज़ रेट की, बहुत ही कम कीमत की आप लेना चाहते हैं, सज्जन भाई के यहाँ जुड़ सकते हैं। इनका गांव जो है वो मदीना और रोहतक ज़िले में, रोहतक से जो महम का रोड है, रोहतक से हिसार वाला मेन रोड है, उस रोड के ऊपर भाई का गांव है। जितने भी भाई वीडियो के आखिर तक हमारे साथ बने रहे, सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। सभी को मेरी तरफ से नमस्कार।